पब्लिक टीवी आपकी आवाव गांधी नगर रोडवेज पुलिस चौकी पर करमचारियों को स्वास सेकेट और रोडवेज पर दुकानदारों को मास्क वित्रित किये गए और नीरज मित्तल ले व्यापारियों को वैक्सीन लगवाने के लिए अनुरोध किया साथ में चेतावनी विदी के अगर बिना कोरोना गाइडलाइन का पालंग किये दुकान पर माल वित्रित किया तोस के खिलाब व्यापार मंडल का रवाई करेगा क्योंकि कोरोन अभीमारी अभी भारत से समाप्त नहीं हुई है व्यापार मंडल परिवार की सुरक्षा चाहता है इसलिए सहयोग की भी अपील की गई तिर्वेदी और धाना प्रिभारी गल शहिद इंस्पेक्टर कपिल सिंग और रोडवेज चोके इंचार्ज वीरेंद्र राटी भी मौझूद रहे सेंट ब्रपार मंडल के प्रदेश अध्याश्वी नीरज मित्तल जी के संग हमने आज लोगों को जागरुक किया है करोना के प्रती मास्क बाटे गए है और मैं एक ऑलिविया कंपनी का सूपर स्टॉकिस्ट हूँ जिसमें ऑलिविया कंपनी दुआरा स्वास्ते केटे बा और इससे पहले भी हम बैपार मंडल की तरफ से श्री नीरज मित्तल जी जो हमारे प्रदेश रहे हैं उनके संग हम काफी प्रोग्राम कर चुके हैं जिसमें हमने हमने हमारे स्पी टी स्पी ट्रैफिक ओफेस सीओ कोतवाली सीओ सेविल लाइन जो हमने अपने कंपनी की तर ढईक है यह मास्क पहने और इसके कला ETHाज हमारे शुके ट्वारा और प्रदो दवारा लोग को ना की प्रति सब्रूर के प्रती जागरुक की ए गया है और मास्क वगेरा एक हमारी को दुवारा स्वास्तकित है बाटी भी बिल्कुल कर रहे हैं जैसा इस तरह कि देख़े गया तो लोग को मास्क तभी उस चीज को बहुत बहुत ज्यादा लग रहा है कि लोग भी सोचे रहें कि अभी कोरोन चले कोरोन गया नहीं हम तो इसंदेश देना चाहिए के लोग बि कि इस तरह की यह चल रहा है उससे बचना है बचना है आज उत्त्रपते सेंव बैपार मेंटल की थब से अलिवा कंपनी की जो स्वास किट है उस स्वास किट को और हम लोगों ने मास्क रोडवेच चौकी पर बाटे थे और पुलिस करमचारियों को भी हमें स्वास किट दी थी जिसमें ऐसो गलसही और रोडवेच चौकी चार्ज और पुलिस करमचारी उपस्तित रहे और उन्हों को ने हमखिए के हम मुल्राबाद में बजारों में जंताओं को जागरु करने लिए वेपारियों को जागरु करने लिए इस तरह कावयां चलाएंगे और जो भी करोन में गायिड़ाइन है चिर्कार्दी उस गायड़ाइन को पूरा करवाने करेंगा प्यास करें पब्लिक टीवी आपकी आवाद